Namaskar vidhyarthiyo, HARI BABA CLASSES पर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम Class 10th की NCERT English first flight के 9वें चैप्टर को पढ़ेंगे, जिसका नाम है Madam Rides The Bus, अर्थात मैडम की बस की सवारी। और इसको लिखा है बल्ली कन्नन ने। इसके राइटर हैं इसके। दोस्तों, इस चैप्टर के बाद आपका एक चैप्टर रह जाएगा। कल जो है आपकी फर्स्ट फ्लाइट कंप्लीट हो जाएगी, जिसमें मैंने सारी पोयम तथा 9 चैप्टर पढ़ाकर चैनल पर अपलोड कर दिए हैं। आज अगर आपने अभी तक इन सभी चैप्टर्स को नहीं पढ़ा है तो आप चैनल पर Class 10th English first flight नाम से प्लेलिस्ट है, उस प्लेलिस्ट में आपको सारी वीडियोस मिल जाएंगी, आप देख सकते हैं। तो आज के चैप्टर को पढ़ने से पहले इस चैप्टर की समरी जान लेते हैं, जिससे कि आपको चैप्टर समझने में आसानी हो जाएगी। तो देखिए, यह एक 8 वर्ष की लड़की बल्ली की प्रथम बस यात्रा की कहानी है। बल्ली के माध्यम से लेखक ने बच्चों के जिज्ञासापूर्ण व्यवहार को दर्शाया है। कहानी ये भी बताती है कि कितनी सरलता से बच्चे नई वस्तुओं के प्रति आकर्षित हो जाते हैं और उनकी जिज्ञासा उस काल्पनिक जीवन के आनंद का अनुभव किए बिना शांत नहीं होती है। बल्ली को बस की सवारी करने की तीव्र इच्छा है। वह पैसे बचाती है और जब उसके पास पर्याप्त धनराशि हो जाती है वह बस की सवारी करती है। उसकी यात्रा जीवन की कठोर वास्तविकता का एक संक्षिप्त अनुभव है। वह सीखती है कि दुनिया की बहुत सारी चीज़ें हमारी समझ और अनुभव से परे हैं। उसकी प्रथम बस यात्रा के अनुभव को बल्ली कन्नन ने मजाकिया और भ्रमणशील तरीके से वर्णित किया है। इस कहानी के माध्यम से हम दुनिया को एक बच्चे के दृष्टिकोण से देख सकते हैं। ये कहानी एक बच्चे की जिज्ञासा, इच्छाओं, सपने, दृढ़ संकल्प और मासूमियत को दर्शाती है। तो विद्यार्थियों, ये चैप्टर मैंने आपको पढ़ाया है, मुझे तो बहुत ही अच्छा लगा था, बहुत ही इंटरेस्टिंग है। बल्ली नाम की एक लड़की है जो 8 वर्ष की है और वो जो है बस की सवारी करना चाहती है और पैसे इकट्ठा करती है और पैसा इकट्ठा करने के बाद वो बस की सवारी करती है। तो बस के माध्यम से जिन जिन दृश्यों को देखती है वो उन दृश्यों का वर्णन इस पाठ में किया गया है। और इसके राइटर जो हैं बल्ली कन्नन, इन्होंने क्या है बहुत ही ज़्यादा सुंदरता से इन दृश्यों का वर्णन किया है। आपको ये कहानी बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगेगी और आपके लिए ये एक सुखद अनुभव कराएगी। तो विद्यार्थियों, पहले पैराग्राफ की ओर चलते हैं। तो चलिए पैराग्राफ नंबर फर्स्ट देख लीजिए। देयर वाज ए गर्ल, कह रहे हैं कि देयर वाज मीन्स थी, ए गर्ल मीन्स एक लड़की। कह रहे हैं एक लड़की थी, और इस तरीके के सेंटेंस जो है आपने जब स्टोरी बनाई होगी या स्टोरी पढ़ी होगी तब आपके लिए देखने को मिले होंगे। जैसे देयर वाज ए किंग, एक राजा था, देयर वाज ए वेल, एक कुआँ था। तो इस तरीके के सेंटेंस किस तरीके से बनते हैं, मैं आपके लिए इंग्लिश ग्रामर की सीरीज़ शुरू करने जा रहा हूँ कक्षा 10 के लिए। तो उसमें जो है देयर का चैप्टर भी आएगा, इट का चैप्टर भी आएगा, बहुत सारे चैप्टर हैं जो कि एग्जाम से रिलेटेड हैं। वहाँ पर जो है डिटेल्स में देयर का यूज आपको सिखाया जाएगा, तब आपको समझ में आ जाएगा कि देयर वाज ए गर्ल, एक लड़की थी। नेम्ड कह रहे हैं कि जिसका नाम था बल्ली अम्मई, कह रहे हैं कि बल्ली अम्मई, कह रहे हैं कि जिसका नाम बल्ली अम्मई था, कह रहे हैं एक लड़की थी जिसका नाम बल्ली अम्मई था। हु वाज कॉल्ड, कह रहे हैं कि हु मीन्स जो, वाज कॉल्ड कह रहे हैं कि कहकर पुकारी जाती थी, कॉल्ड का मतलब होता है पुकारना। बल्ली कह रहे हैं कि बल्ली फॉर शॉर्ट, कह रहे हैं कि संक्षेप में, कह रहे हैं कि जो संक्षेप में बल्ली कहकर पुकारी जाती थी, अर्थात जिसे लोग संक्षेप में बल्ली कहकर पुकारते थे। She was 8 years old, कह रहे हैं कि सी मीन्स वह, वाज मीन्स थी, 8 ईयर्स ओल्ड का मतलब होता है 8 वर्ष की, कह रहे हैं कि वह केवल 8 वर्ष की थी। And very curious, very means बहुत, क्यूरियस का मतलब होता है जिज्ञासु, और बहुत ही ज़्यादा जिज्ञासु थी अबाउट थिंग्स, कह रहे हैं कि चीज़ों के बारे में जानने की, कह रहे हैं कि चीज़ों के बारे में जानने की बहुत ही ज़्यादा जिज्ञासु थी। कह रहे हैं कि वह केवल 8 वर्ष की थी और चीज़ों के बारे में, वस्तुओं के बारे में जानने की कह रहे हैं कि बहुत ही ज़्यादा जिज्ञासु थी। हर कह रहे हैं कि उसका फेवरेट, कह रहे हैं कि पसंदीदा पास टाइम, पास टाइम का मतलब होता है समय व्यतीत करने का सबसे आनंदप्रद कार्य, कह रहे हैं समय व्यतीत करने का सबसे आनंदप्रद कार्य वाज कह रहे हैं कि था, स्टैंडिंग कह रहे हैं खड़े रहकर, in the front doorway of her house, कह रहे हैं कि अपने घर के, कह रहे हैं कि मुख्य दरवाजे के सामने खड़े रहकर, वाचिंग कह रहे हैं कि ये देखना, व्हाट वाज हैपनिंग क्या हो रहा था, हैपनिंग का मतलब होना, इन द स्ट्रीट कह रहे हैं कि गली में, आउटसाइड कह रहे हैं कि बाहर, कह रहे हैं कि उसका समय व्यतीत करने का सबसे आनंदप्रद कार्य अपने घर के मुख्य द्वार पर खड़े रहकर ये देखना था कि बाहर गली में क्या हो रहा था। कह रहे हैं कि देयर वर नो, कह रहे हैं कि नहीं थे, प्लेमेट्स कह रहे हैं कि साथी या मित्र, ऑफ हर ओन एज कह रहे हैं कि उसकी खुद की एज के, उम्र के, ऑन हर स्ट्रीट कह रहे हैं कि उसकी गली में, कह रहे हैं कि उसकी गली में उसकी खुद की उम्र के, कह रहे हैं कि साथी नहीं थे, मित्र नहीं थे। And this was about all, कह रहे हैं कि and this was about all का मतलब होता है कि बस इतना ही सी हैड टू डू, वह कर सकती थी, कह रहे हैं कि वह इतना ही कर सकती थी और वह इतना ही कर सकती थी। But for Valli, but means लेकिन, फॉर मीन्स के लिए, बल्ली, बल्ली के लिए, कह रहे हैं परंतु बल्ली के लिए, लेकिन बल्ली के लिए, स्टैंडिंग कह रहे हैं खड़े रहना, एट द फ्रंट डोर, कह रहे हैं कि मुख्य द्वार पर, कह रहे हैं कि परंतु वल्ली के लिए मुख्य द्वार पर खड़े रहना was every bit as enjoyable. Enjoyable का मतलब होता है मनोरंजक, कह रहे हैं कि उतना ही मनोरंजक था as any of the elaborate games, कह रहे हैं कि जितना कि एक जटिल खेल अदर चिल्ड्रन प्लेड, कह रहे हैं कि दूसरे बच्चों के लिए खेलना, कह रहे हैं कि लेकिन वल्ली के लिए मुख्य द्वार पर खड़े रहना उतना ही मनोरंजक था जितना कि दूसरे बच्चों के लिए कोई भी जटिल खेल खेलना। वाचिंग द स्ट्रीट, कह रहे हैं कि गली को देखना, वॉच करना, गेव कह रहे हैं कि प्रदान करता था, हर कह रहे हैं कि उसे, मैनी कह रहे हैं कि बहुत से, कई, न्यू कह रहे हैं कि नए, अनयूजुअल, अनयूजुअल का मतलब होता है असाधारण, एक्सपीरियंसेस का मतलब होता है अनुभव या प्रयोग, तो यहाँ पर जो है अनुभवों के लिए लगाया गया है। कह रहे हैं कि गली को देखना उसे बहुत से असाधारण अनुभव प्रदान करता था। अब चलते हैं इसकी वर्ड मीनिंग की ओर, तो चलिए वर्ड मीनिंग देख लीजिए। क्यूरियस का मतलब मैंने आपको बताया था जिज्ञासु, ठीक है, और फेवरेट का मतलब वही पसंदीदा, ठीक है। पास टाइम का मतलब वही आनंद के लिए किया जाने वाला कार्य है, समय, समय व्यतीत करने के लिए। एंजॉयबल का मतलब होता है आनंदप्रद, मैंने आपको बताया था। प्लेमेट्स का मतलब खेल का साथी या मित्र। एलोबोरेट का मतलब होता है विस्तृत या जटिल, मैंने आपको बताया था। अनयूजुअल का मतलब होता है असाधारण। अब चलते हैं पैराग्राफ नंबर टू की ओर, तो चलिए पैराग्राफ नंबर टू देख लीजिए। द मोस्ट फैसिनेटिंग थिंग, कह रहे हैं कि सबसे आकर्षक वस्तु, ऑफ ऑल, कह रहे हैं कि इनमें से, कह रहे हैं कि इनमें से सबसे आकर्षक वस्तु वाज, कह रहे हैं कि थी द बस, कह रहे हैं कि बस थी, कह रहे हैं कि इनमें से सबसे आकर्षक वस्तु वह बस थी जो दैट, कह रहे हैं कि जो ट्रेवल्ड, कह रहे हैं कि जाती थी, ट्रेवल्ड का मतलब यात्रा करना होता है, कह रहे हैं कि जो यात्रा करती थी, कह रहे हैं कि आती जाती थी, बिटवीन, कह रहे हैं कि बीच में, हर विलेज, कह रहे हैं कि उसके गांव के, एंड द नियरेस्ट टाउन, कह रहे हैं कि पास के कस्बे के, कह रहे हैं कि जो उसके गांव और उसके पास के कस्बे के बीच में जाती थी, अर्थात चलती थी, अर्थात यात्रा करती थी। ट्रेवल्ड का मतलब यात्रा करना या चलती थी, बात दोनों एक ही है यहाँ पर। इट पास्ड, कह रहे हैं कि इट मीन्स वह पास्ड, गुजरती थी, कौन, बस ये वाली। कह रहे हैं कि इट पास्ड, कह रहे हैं कि वह गुजरती थी, थ्रो, कह रहे हैं कि से होकर, हर स्ट्रीट, कह रहे हैं उसकी गली से, ईच आवर, ईच मीन्स प्रत्येक, आवर मीन्स घंटे के बाद, कह रहे हैं कि वह प्रत्येक घंटे के बाद उसकी गली से होकर गुजरती थी।
Once going to the town, कह रहे हैं कि एक बार कस्बे की ओर जाते समय, एंड वंस कमिंग बैक, और एक बार कस्बे से वापस आते समय गुजरती थी। The sight of the bus, कह रहे हैं कि बस की एक झलक, फील्ड, कह रहे हैं कि भरे हुए, ईच टाइम, कह रहे हैं कि प्रत्येक बार, हर बार, विद ए न्यू, कह रहे हैं कि नए, सेट ऑफ पैसेंजर्स, कह रहे हैं कि यात्रियों से, कह रहे हैं कि हर बार नए यात्रियों से भरी हुई बस की एक झलक, वाज ए सोर्स, कह रहे हैं एक स्रोत थी, सोर्स का मतलब होता है स्रोत, कह रहे हैं कि एक स्रोत थी of unending joy, unending joy का मतलब होता है कभी न समाप्त होने वाली खुशी का, कह रहे हैं कि जो कभी न समाप्त होने वाली खुशी का क्या थी, स्रोत थी, फॉर वल्ली, कह रहे हैं कि बल्ली के लिए। वह प्रत्येक घंटे बाद उसकी गली से गुजरती थी, एक बार कस्बे की ओर जाते समय और एक बार वापस आते समय। हर बार यात्रियों से भरी हुई बस की एक झलक बल्ली के लिए कभी न समाप्त होने वाली खुशी का स्रोत थी। अब चलते हैं इसकी वर्ड मीनिंग की ओर, तो चलिए। फैसिनेटिंग, फैसिनेटिंग का मतलब होता है आकर्षक, मैंने आपको बताया था। और पास्ट थ्रू का मतलब होता है बीच से गुजरना। पैसेंजर्स का मतलब होता है यात्रीगण, मैंने आपको बताया था। और अनएंडिंग का मतलब अनंत, समाप्त ना होने वाला, अर्थात कभी ना समाप्त होने वाला। अब चलते हैं पैराग्राफ नंबर थ्री की ओर, तो चलिए पैराग्राफ नंबर थ्री देख लीजिए। Day after day, day after day का मतलब होता है एवरी डे, कह रहे हैं कि प्रतिदिन। सी वॉच्ड, कह रहे हैं कि सी मीन्स वह है, वॉच्ड मतलब देखती थी, the bus, कह रहे हैं कि बस को, कह रहे हैं प्रतिदिन वह बस को देखती थी। एंड ग्रेजुअली, ग्रेजुअली का मतलब होता है धीरे धीरे, और धीरे धीरे ए टिनी, कह रहे हैं एक छोटी सी विश, कह रहे हैं कि इच्छा, क्रेप्ट, कह रहे हैं कि जागृत हुई, इनटू हर हेड, कह रहे हैं उसके मस्तिष्क में, और धीरे धीरे उसके मस्तिष्क में एक इच्छा जागृत हुई। एंड ग्रू देयर, और ये इच्छा और बढ़ गई। शी वांटेड टू राइड, कह रहे हैं कि वह चाहती थी टू राइड, कह रहे हैं सवारी करना या यात्रा करना, ऑन that bus, कह रहे हैं कि उस बस पर, कह रहे हैं कि वह उस बस पर सवारी करना चाहती थी, अर्थात यात्रा करना चाहती थी। इवन if just once, केवल एक बार। This wish became stronger and stronger, कह रहे हैं कि this wish, कह रहे हैं कि यह इच्छा, बीकेम, कह रहे हैं कि हो गई, स्ट्रॉन्गर, कह रहे हैं कि दृढ़, एंड स्ट्रॉन्गर, कह रहे हैं कि और दृढ़, कह रहे हैं कि ये इच्छा दृढ़ और दृढ़ होती गई। अनटिल, कह रहे हैं कि जब तक, it was an overwhelming desire, कह रहे हैं कि जब तक ये अत्यधिक तीव्र इच्छा नहीं बन गई, कह रहे हैं कि जब तक ये तीव्र इच्छा नहीं बन गई, कह रहे हैं कि तब तक ये इच्छा जो है दृढ़ और दृढ़ होती गई। वल्ली वुड स्टेयर, कह रहे हैं कि वल्ली घूरती थी, स्टेयर का मतलब होता है घूरना या देखना। कह रहे हैं कि वल्ली देखती थी विस्फुली, करेंगे उत्साहपूर्वक, एट the people, कह रहे हैं कि लोगों को, who got on, करेंगे जो चढ़ते थे, और ऑफ जो उतरते थे, the bus, करेंगे बस से, when it stopped, करेंगे जब ये रुकती थी, एट द स्ट्रीट कॉर्नर, करेंगे गली के कोने पर। कह रहे हैं कि जब बस गली के कोने पर रुकती थी तो वल्ली अति उत्साह से उन लोगों को ध्यान से देखती थी जो बस में चढ़ते थे या उतरते थे। Their faces, कह रहे हैं कि उनके चेहरे, वुड काइंडल, कह रहे हैं कि प्रज्वलित होते थे, इन हर लॉन्गरीज, कह रहे हैं कि उसकी आकांक्षाओं को, ड्रीम्स, कह रहे हैं सपनों को, एंड होप्स, और कह रहे हैं कि उम्मीदों को। कह रहे हैं कि उनके चेहरे उसकी आकांक्षाओं, सपनों और उम्मीदों को प्रज्वलित करते थे। If one of her friends, कह रहे हैं कि यदि कोई उसका मित्र हैपन टू राइड, कह रहे हैं सवारी करता था, the bus, कह रहे हैं कि बस से, यदि उसका कोई मित्र बस से सवारी करता था, and try to describe, describe का मतलब होता है वर्णन करना, कह रहे हैं कि वर्णन करने का प्रयास करता था, ट्राई करता था, किसका वर्णन, the sights of the town, कह रहे हैं कि कस्बे के दृश्यों का, टू हर, कह रहे हैं कि उसके सामने। कह रहे हैं कि यदि उसका कोई मित्र बस से सवारी करता था और उसके सामने कस्बे के दृश्यों का वर्णन करने का प्रयास करता था तो क्या हो जाता था, Valli would be too jealous, तो कह रहे हैं कि वल्ली जो है अधिक ईर्ष्यालु हो जाती थी, टू लिसन, कह रहे हैं कि सुनते सुनते, तो वल्ली जो है सुनते सुनते अधिक ईर्ष्यालु हो जाती थी, एंड वुड शाउट, और चीखने लगती थी, इन इंग्लिश, कह रहे हैं कि अंग्रेजी में, प्राउड प्राउड, कह रहे हैं कि गर्व गर्व। नाइदर सी, कह रहे हैं कि ना तो वह, नॉर हर फ्रेंड्स, और ना ही उसका कोई मित्र, रियली, कह रहे हैं कि वास्तव में, अंडरस्टूड, कह रहे हैं समझता था, the meaning of the word, कह रहे हैं इस शब्द का अर्थ, कह रहे हैं कि ना तो वह और ना ही उसके मित्र इस शब्द का वास्तविक अर्थ समझते थे, but they used it often, परंतु वे इसका प्रयोग प्रायः एज ए स्लैंग एक्सप्रेशन, कह रहे हैं कि नाराज़गी जताने के लिए करते थे, ऑफ डिसअप्रूवल, कह रहे हैं कि असहमति की या अस्वीकार की, कह रहे हैं वे अस्वीकार की नाराज़गी दर्शाने के लिए प्रायः इसका प्रयोग करते थे। ये स्लैंग एक्सप्रेशन का मतलब ऐसे होता है एक अशिष्ट अभिव्यक्ति अर्थात नाराज़गी दर्शाने के लिए। डिसअप्रूवल का मतलब होता है असहमति या अस्वीकार। अब चलते हैं इसकी वर्ड मीनिंग की ओर, तो चलिए। ग्रेजुअली, ग्रेजुअली का मतलब होता है धीरे धीरे या लगातार, मैंने आपको बताया था। क्रेप्ट इनटू का मतलब होता है अंदर प्रवेश करना या प्रज्वलित होना। ओवरहेल्मिंग डिज़ायर का मतलब होता है वही तीव्र इच्छा, मैंने आपको बताया था। स्टेयर का मतलब होता है घूर कर देखना, और विस्टफुली मतलब उत्साह से, मैंने आपको बताया था। किंडल का मतलब होता है किसी भावना को बढ़ाना या जगाना, और लॉन्गिंग्स का मतलब होता है लालसा।
साइट्स का मतलब होता है दृश्य, मैंने आपको बताया था, और जेलस का मतलब होता है ईर्ष्या करना। A slang expression, a slang expression का मतलब होता है एक अशिष्ट अभिव्यक्ति, मैंने आपको बताया था। डिसअप्रूवल का मतलब होता है अस्वीकार या अस्वीकृति। अब चलते हैं पैराग्राफ नंबर फोर की ओर। तो चलिए पैराग्राफ नंबर फोर देख लीजिए। ओवर मैनी डेज करें कि कई दिनों, एंड मंथ्स और महीनों तक, बल्ली लिसन्ड करें बल्ली सुनती रही, केयरफुली करेंगे ध्यान से, टू कन्वर्सेशंस करेंगे बातचीत को, बिटवीन करेंगे बीच में, हर नेबर्स एंड पीपल करेंगे लोगों और पड़ोसियों के बीच की, हु रेगुलरली करेंगे जो नियमित रूप से, यूज्ड द बस करेंगे बस का प्रयोग करते थे, एंड सी और उसने, आल्सो करेंगे भी, आस्क्ड करेंगे पूछे, ए फ्यू करेंगे कुछ, डिस्क्रीट का मतलब होता है बुद्धिमत्तापूर्ण, क्वेश्चंस करेंगे सवाल या प्रश्न, हेयर एंड देयर करें कि यहाँ और वहाँ के, करें कि कई दिनों व महीनों तक बल्ली अपने पड़ोसी और उन लोगों की आपसी बातचीत को ध्यान से सुनती रही जो नियमित रूप से बस में आते जाते थे, और उनसे भी कुछ यहाँ वहाँ के बुद्धिमानी वाले सवाल पूछे, अर्थात बुद्धिमत्तापूर्ण प्रश्न पूछे। दिस वे करेंगे इस तरीके से, सी पिक्ड अप करेंगे उसने इकट्ठा की, वारियस करेंगे विभिन्न प्रकार की, स्मॉल डिटेल्स करेंगे छोटी छोटी जानकारियाँ, अबाउट द बस जर्नी करेंगे बस की यात्रा के बारे में, करेंगे इस तरह से उसने बस की यात्रा के बारे में विभिन्न प्रकार की छोटी छोटी जानकारियाँ एकत्रित की या इकट्ठा की। The town was six miles from her village करेंगे द टाउन में कस्बा वाज मीन्स था सिक्स माइल्स करेंगे छः मील फ्रॉम हर विलेज करेंगे उसके गांव से, करेंगे कस्बा उसके गांव से छः मील की दूरी पर था। द फेयर करेंगे किराया वाज मीन्स था थर्टी पैसे करें तीस पैसे वन वे करेंगे एक ओर से एक तरफ से, करें कि किराया एक तरफ से तीस पैसे था, अर्थात एक तरफ से किराया जो था वो तीस पैसे था। विच करें जो कि इज ऑलमोस्ट करेंगे लगभग, नथिंग करेंगे कुछ नहीं था, एट ऑल करेंगे ज़्यादा, करेंगे जो कि लगभग कुछ ज़्यादा नहीं था। She heard one well dressed man say करेंगे सी मिस उसने, सी मिस उसने, हियर्ड मिस सुना, वन वेल ड्रेस्ड करेंगे अच्छे कपड़े पहने हुए, मैन करेंगे आदमी को, सी से करेंगे कहते हुए, करेंगे उसने एक अच्छे कपड़े पहने हुए आदमी को कहते हुए सुना था। बट टू बल्ली परंतु बल्ली के लिए, हुमिस जिसने स्कार्सली करें मुश्किल से सा देखी थी, दैट मच मनी करेंगे इतना सारा धन, फ्रॉम वन मंथ करेंगे एक महीने से, टू द नेक्स्ट करेंगे दूसरे महीने तक, it seemed a fortune. Fortune का मतलब होता है कि बहुत अधिक राशि।
और ये बहुत अधिक राशि प्रतीत होती थी। इस तरह से उसने बस की यात्रा के बारे में विभिन्न प्रकार की छोटी-छोटी जानकारियाँ प्राप्त कर ली थी। कस्बा उसके गांव से छः मील दूर था। एक तरफ का किराया तीस पैसे था, जो कि कुछ भी ज़्यादा नहीं था। उसने एक अच्छे से कपड़े पहने व्यक्ति को कहते हुए सुना था, लेकिन बल्ली के लिए यह एक बड़ी रकम थी जो एक महीने से दूसरे महीने तक मुश्किल से ही इतनी धनराशि देख पाती थी। The trip to the town, करेंगे कस्बे तक की यात्रा में टुक फोर्टी फाइव मिनट्स, करेंगे पैंतालीस मिनट लगते थे। करेंगे कस्बे तक की यात्रा में जो है पैंतालीस मिनट लगते थे। किससे? उस बस से। ऑन रीचिंग टाउन, करेंगे कस्बे में पहुंचने पर, if she stayed in her seat, यदि वह अपनी सीट में बैठी रहे, एंड पेड अनदर थर्टी पैसे, और दूसरे जो है तीस पैसे दे दे, शी कुड रिटर्न, तो वह लौट सकती है होम, करें कि वापस, ऑन द सेम बस, करें कि उसी बस से। करें कि कस्बे में पहुंचने पर यदि वह अपनी सीट पर बैठी रहे और दूसरी तरफ से तीस पैसे दे दे तो वह उसी बस से घर वापस लौट सकती थी या वापस आ सकती थी। दिस मींट, करेंगे इसका मतलब था दैट शी कुड टेक, करेंगे वह ले सकती थी, द वन ओ क्लॉक, करें एक बजे वाली आफ्टरनून बस, करें कि दोपहर के बाद वाली बस, करें कि इसका मतलब था वह दोपहर में एक बजे वाली बस ले सकती थी। रीच द टाउन, करें कि कस्बे में पहुंचती थी, एट वन फोर्टी फाइव, करें एक बजकर पैंतालीस मिनट पर, करें कि जो एक बजकर पैंतालीस मिनट पर कस्बे में पहुंचती थी। एंड बी बैक होम, और घर वापस आ सकती थी बाई अबाउट टू फोर्टी फाइव, करें कि दो बजकर पैंतालीस मिनट तक जो है वह घर वापस आ सकती थी। On and on went her thoughts, करें कि उसके जो थॉट्स थे, विचार थे, वो बढ़ते ही जाते। एज शी कैलकुलेटेड, करें कि जब वह गणना करती, एंड रिकैलकुलेटेड, और पुनः गणना करती, प्लान्ड, करें कि योजना बनाती, एंड रिप्लान्ड, और पुनः योजना बनाती। करें कि वह जैसे जैसे गणना करती और पुनः गणना करती, योजना बनाती और पुनः योजना बनाती, उसके विचार बढ़ते ही जाते। आप चलते हैं इसकी वर्ड मीनिंग की ओर। तो चलिए वर्ड मीनिंग देख लीजिए। कन्वर्सेशन का मतलब मैंने आपको बताया था बातचीत या वार्तालाप। डिस्क्रीट क्वेश्चंस का मतलब होता है बुद्धिमत्तापूर्ण सवाल, मैंने आपको बताया था। पिकड अप का मतलब होता है प्राप्त करना। फेयर का मतलब होता है किराया। स्कार्सली का मतलब होता है कठिनाई से, मैंने आपको बताया था। फॉर्च्यून का मतलब होता है बहुत अधिक धनराशि। ट्रिप का मतलब होता है यात्रा और प्लांट का मतलब होता है योजना बनाना। अब चलते हैं पैराग्राफ नंबर फाइव की ओर। तो चलिए।
वेल, कह रहे हैं कि खैर, वन फाइन स्प्रिंग डे, कह रहे हैं कि वसंत के एक सुहावने दिन, द आफ्टरनून, कह रहे हैं कि दोपहर वाली बस, कह रहे हैं कि bus was just on the point of leaving the village, कह रहे हैं कि गांव से जाने ही वाली थी, and turning into the main highway, और मुख्य राजमार्ग की ओर घूमने वाली थी। When a small voice was heard shouting, तभी चिल्लाने की एक छोटी सी आवाज़ सुनाई दी। स्टॉप द बस, रोको, स्टॉप द बस, बस रोको। And a tiny hand was raised commandingly, और एक छोटा सा हाथ आदेशात्मक ढंग से ऊपर उठा। The bus slowed down to a crawl, बस धीमी रफ्तार में चलने लगी। And the conductor sticking his head out the door, और कंडक्टर ने अपना सिर दरवाजे से बाहर निकाला। सैड, और बोला, हरी देन, जल्दी करो। Tell whoever it is to come quickly, जो भी आ रहा है उसे बोलो जल्दी करे। इट्स मी शाउटेड बल्ली, ये मैं हूँ बल्ली चिल्लाई। I am the one who has to get on, मैं ही हूँ जिसे गेट ऑन करना है अर्थात चढ़ना है। अब चलते हैं इसकी वर्ड मीनिंग की ओर। तो चलिए वर्ड मीनिंग देख लीजिए। कमांडिंगली का मतलब होता है आदेश देना, क्रॉल का मतलब होता है वही कि धीरे धीरे चलना, रेंगना। स्टिकिंग हिज हेड आउट का मतलब होता है सिर बाहर निकालना। अब चलते हैं पैराग्राफ नंबर सिक्स की ओर। तो चलिए पैराग्राफ नंबर सिक्स देख लीजिए। बाय नाउ कह रहे हैं कि अब तक the bus had come to a stop, कह रहे हैं कि बस रुक चुकी थी। एंड द कंडक्टर सेड, और कंडक्टर ने कहा, ओ रियली, अरे सच में, यू डोंट से सो, तुमने ऐसा नहीं कहा। यस, हाँ, I simply have to go to town, कह रहे हैं कि मुझे केवल कस्बे तक जाना है। सैड बल्ली, बल्ली ने कहा। स्टिल, कह रहे हैं कि अब भी, स्टैंडिंग, कह रहे हैं कि खड़ी हुई थी, आउटसाइड द बस, कह रहे हैं कि बस के बाहर, कह रहे हैं कि जो अभी भी बस के बाहर खड़ी हुई थी। And here is my money, और ये रहे मेरे पैसे। She showed him some coins, कह रहे हैं कि उसने उसे कुछ सिक्के दिखाए। शोड का मतलब दिखाना होता है। ओके ओके, ठीक है ठीक है, but first you must get on the bus, कह रहे हैं कि लेकिन सबसे पहले तुम्हें बस में चढ़ना होगा।
सेड the conductor, कह रहे हैं कि कंडक्टर ने कहा, and he stretched out a hand to help her, और उसने जो है उसकी सहायता करने के लिए हाथ आगे बढ़ाया। नेवर माइंड, कोई बात नहीं, she said, वह बोली या उसने कहा, I can get on by myself, कह रहे कि मैं खुद बस पर चढ़ सकती हूँ। You don't have to help me, आपको मेरी सहायता करने की आवश्यकता नहीं है। अब चलते हैं इसकी वर्ड मीनिंग की ओर। तो चलिए वर्ड मीनिंग देख लीजिए। स्ट्रेच्ड का मतलब होता है फैलाना या आगे बढ़ाना। नेवर माइंड का मतलब होता है कोई बात नहीं। अब चलते हैं पैराग्राफ नंबर सेवन की ओर। तो चलिए सेवन देख लीजिए। The conductor was a jolly sort. Jolly sort का मतलब होता है खुश मिजाज। कह रहे हैं कि कंडक्टर खुश मिजाज था। Fond of joking, fond of joking का मतलब होता है मजाकिया। कह रहे हैं कि कंडक्टर खुश मिजाज और मजाकिया था। ओ, कह रहे हैं कि अरे, प्लीज़ कृपया, don't be angry, कह रहे हैं कि नाराज़ मत हो, विद मी, कह रहे हैं कि मुझसे, माई फाइन मैडम, कह रहे हैं कि मेरी प्यारी मैडम। उसने कहा अरे मेरी प्यारी मैडम कृपया मुझसे नाराज़ नहीं हो। He said, उसने कहा, here have a seat right up there in front, कह रहे हैं कि यहाँ सबसे आगे वाली सामने की सीट पर बैठिए। एवरीबडी मूव असाइड प्लीज़, कृपया सब लोग एक तरफ हो जाएं। Make way for madam, madam के लिए रास्ता बनाइए। It was the slack time of day, कह रहे हैं कि यह दिन का सबसे फुर्सत का समय था। And there were only six or seven passenger on the bus, और वहाँ बस में केवल छः या सात यात्री थे। They were all looking at Balli, कह रहे हैं कि वे सब बल्ली को देख रहे थे। And laughing with the conductor, और कंडक्टर के साथ हंस रहे थे। Balli was overcome with shyness, कह रहे हैं कि बल्ली शर्म से भर उठी। अवॉइडिंग एवरीवन्स आइज, कह रहे हैं कि सबकी नज़रों से बचते हुए। She walked quickly to an empty seat and sat down, वह जल्दी से एक खाली सीट पर जाकर बैठ गई। अब इसकी वर्ड मीनिंग की ओर चलते हैं। तो चलिए वर्ड मीनिंग देख लीजिए। जॉली सॉर्ट का मतलब होता है खुश मिजाज। फॉन्ड ऑफ जोकिंग का मतलब मैंने आपको बताया था विनोद प्रिय मजाकिया। स्लैक टाइम का मतलब होता है ऐसा समय जब अधिक काम नहीं होता। साइनेस का मतलब शर्म। अवॉइडिंग का मतलब होता है बचना या बचते हुए। अब चलते हैं पैराग्राफ नंबर एट की ओर। तो चलिए एट देख लीजिए। May we start now madam, क्या हम अब चल सकते हैं मैडम? द कंडक्टर आस्क्ड, करेंगे कंडक्टर ने पूछा, स्माइलिंग करेंगे मुस्कुराते हुए, करेंगे कंडक्टर ने मुस्कुराते हुए पूछा क्या हम अब चल सकते हैं मैडम?
Then he blew his whistle twice, कह रहे हैं कि फिर उसने अपनी सीटी दो बार बजाई। And the bus moved forward with a roar, और बस गड़गड़ाती हुई आगे बढ़ गई या दहाड़ती हुई आगे बढ़ गई। It was a new bus, यह एक नई बस थी। Its outside painted a gleaming white with some green strips along the sides, ये बाहर से किनारों पर हरे रंग की धारियों के साथ चमकीले सफ़ेद रंगों से क्या थी, रंगी हुई थी। Inside the overhead bars shone like silver, कह रहे हैं कि अंदर सिर के ऊपर लगे डंडे चांदी की तरह चमक रहे थे। Directly in front of Balli, Balli के बिल्कुल सामने। Above the windshield there was a beautiful clock, कह रहे हैं कि शीशे के ऊपर एक सुंदर सी घड़ी थी। The seats were soft and luxurious, कह रहे हैं कि सीटें कोमल और आरामदायक थीं, लग्जरीज थीं। Balli devoured everything with her eyes, कह रहे हैं कि बल्ली अपनी आँखों से सब कुछ संजो रही थी। But when she started to look outside, कह रहे हैं कि लेकिन जब उसने बाहर देखना प्रारंभ किया, she found her view cut off by a canvas blind that covered the lower part of her window, तो उसने पाया कि उसका नज़ारा खिड़की के नीचे लगे तिरपाल से ढक गया था। So she stood up on the seat and peered over the blind, इसलिए वह अपनी सीट पर खड़ी हो गई और पर्दे के ऊपर से झांकने लगी। पियर्ड का मतलब झांकना होता है। अब चलते हैं इसकी वर्ड मीनिंग की ओर। तो चलिए वर्ड मीनिंग देख लीजिए। विशल का मतलब होता है सीटी की आवाज़, मैंने आपको बताया था। ग्लीमिंग का मतलब होता है चमकना, स्ट्रिप्स का मतलब पट्टियाँ या धारियाँ, और विंडशील्ड का मतलब वाहन के आगे का शीशा, और लग्जरियस का मतलब आरामदायक, डिवाइड का मतलब पूरी तरह से अवशोषित करना, और कैनवास ब्लाइंड का मतलब होता है मोटे कपड़े का पर्दा, और पियर्ड ओवर का मतलब क्या होता है, ऊपर से झांक कर देखना। अब चलते हैं पैराग्राफ नंबर नाइन की ओर। तो चलिए नाइन देख लीजिए। The bus was now going along the bank of a canal, कह रहे हैं कि अब बस नहर के किनारे जा रही थी। कैनल का मतलब क्या होता है, नहर होता है, और बैंक मतलब किनारा होता है। अब बस जो है नहर के किनारे जा रही थी। The road was very narrow, कह रहे हैं कि जो रोड था, सड़क थी, बहुत नैरो थी, संकीर्ण थी या संकरी थी। On one side there was the canal, कह रहे हैं कि एक तरफ नहर थी। And beyond it palm trees, grassland, distant mountains and the blue blue sky, उसके पार खजूर के पेड़, घास के मैदान, दूर पहाड़ और नीला नीला आकाश था। On the other side was a deep ditch and then acres and acres of green fields, green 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 as far as the eye could see. कह रहे हैं कि दूसरी तरफ एक गहरी खाई थी और कई एकड़ हरे खेत थे, हरा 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 जहाँ तक नज़र देख सकती थी। यहाँ पर डिच आया है, डिच का मतलब होता है खाई। ओह it was all so wonderful, कह रहे हैं कि ओह ये सब कितना अद्भुत था। Suddenly she was startled by a voice, अचानक वह एक आवाज़ से चौंक गई। Listen child said the voice, सुनो बच्चे, आवाज़ ने कहा। You shouldn't stand like that, तुम्हें इस तरह खड़े नहीं रहना चाहिए। सिट डाउन, बैठ जाइए। अब चलते हैं इसकी वर्ड मीनिंग की ओर। तो चलिए वर्ड मीनिंग देख लीजिए। कैनल का मतलब मैंने आपको बताया था, कैनाल का मतलब नहर, और नैरो का मतलब संकरा या संकीर्ण, डिस्टेंट का मतलब दूर के, और डिश का मतलब खाई बताया था मैंने। वंडरफुल का मतलब अद्भुत, और स्टार्टल्ड का मतलब आश्चर्यचकित होना। अब चलते हैं पैराग्राफ नंबर टेन की ओर। तो चलिए टेन देख लीजिए। सिटिंग डाउन, कह रहे हैं कि नीचे बैठने के बाद, she looked to see who had spoken, कह रहे कि उसने देखा कि कौन बोल रहा था। It was an elderly man, कह रहे हैं कि यह एक बुजुर्ग आदमी था। Who had honestly been concerned for her, कह रहे हैं कि जो वास्तव में उसके प्रति चिंतित था। कंसर्न्ड का मतलब चिंतित होना। But she was annoyed by his attention, कह रहे हैं कि लेकिन वह उसके ध्यान देने से नाराज़ थी। There is nobody here who is a child, यहाँ ऐसा कोई नहीं है जो एक बच्चा हो। शी सैड हॉटली, हॉटली का मतलब होता है उसने गर्व के साथ कहा। I have paid my thirty पैसे लाइक एवरी वन एल्स, मैंने भी सभी की तरह तीस पैसे दिए हैं। The conductor chimed इन, करें कि कंडक्टर बीच में बोला, ओ सर, अरे श्रीमान, but this is a very grown up madam, लेकिन ये तो एक बहुत बड़ी मैडम है। Do you think a mere girl could pay her own fare and travel to the city all alone, क्या आप सोच सकते हैं कि एक बच्ची अपना स्वयं का किराया दे सकती है और शहर में बिल्कुल अकेली यात्रा कर सकती है? अब इसकी वर्ड मीनिंग की ओर चलते हैं। तो चलिए वर्ड मीनिंग देख लीजिए। एल्डरली मैन का मतलब मैंने आपको बताया था बूढ़ा आदमी या बुजुर्ग आदमी। कंसर्न का मतलब वही चिंतित होना, अनॉयड का मतलब नाराज़ होना, और अटेंशन का मतलब ध्यान या फिक्र करना। हार्टली का मतलब मैंने आपके लिए बताया था प्राउडली मतलब गर्व से, और चिमिंड का मतलब वही होता है बात या चर्चा के बीच में बोलना। ग्राउन अप का मतलब वयस्क होना या बड़े होना। अब चलते हैं पैराग्राफ नंबर ग्यारह की ओर। तो चलिए पैराग्राफ नंबर इलेवन देख लीजिए। Balli shot an angry glance at the conductor and said, कह रहे हैं कि बल्ली ने गुस्से वाली नज़रों से कंडक्टर को देखा और सैड, कह रहे हैं कि और कहा, I am not a madam, मैं एक मैडम नहीं हूँ। प्लीज़ रिमेंबर that, कृपया ये याद रखें। And you have not yet given my ticket, और आपने अभी तक मुझे मेरा टिकट नहीं दिया।
I will remember, मैं याद रखूँगा। द कंडक्टर सेड, कह रहे हैं कि कंडक्टर ने कहा, mimicking her tone. Mimicking her tone का मतलब होता है उसकी आवाज़ की नकल करते हुए। कह रहे हैं कि उसकी आवाज़ की नकल करते हुए कंडक्टर ने कहा मैं याद रखूँगा। एवरीवन लाफ्ड, कह रहे हैं प्रत्येक व्यक्ति जो था वो हंसने लगा। And gradually Balli too joined in the laughter, और धीरे धीरे बल्ली भी उसी हंसी में शामिल हो गई। The conductor punched a ticket, conductor ने एक टिकट काटा, and handed it to her, और उसे दे दिया। Just sit back and make yourself comfortable, बस पीछे होकर बैठ जाओ और आराम से रहो। Why should you stand when you have paid for a seat, तुम खड़ी क्यों हो जबकि तुमने सीट के पैसे दिए हैं। बिकॉज आई वांट टू, क्योंकि मैं ऐसा चाहती हूँ। She answered standing up again, उसने वापस खड़े होकर जवाब दिया। अब चलते हैं इसकी वर्ड मीनिंग की ओर। तो चलिए वर्ड मीनिंग देख लीजिए। ग्लांस का मतलब होता है घूरना या देखना, ठीक है। और मिमिकिंग का मतलब होता है नकल करना। पंच्ड टिकट का मतलब होता है टिकट काटना या टिकट, टिकट काटना या टिकट दिया। और कंफर्टेबल का मतलब होता है आराम से। अब चलते हैं पैराग्राफ नंबर 12 की ओर। तो चलिए पैराग्राफ नंबर 12 देख लीजिए। But if you stand on the seat, लेकिन यदि तुम सीट पर खड़ी रही, यू मे फॉल, तब तुम गिर सकती हो, एंड हर्ट योर सेल्फ, और अपने आप को चोट पहुंचा सकती हो या तुम्हें चोट लग सकती है। When the bus makes a sharp turn, करें कि जब बस किसी तीव्र मोड़ पर घूमेगी और हिट्स ए बम्प या किसी गड्ढे से गुजरेगी, तब तुम्हें क्या लग सकती है, तब तुम गिर सकती हो और तुम्हें चोट लग सकती है। लेकिन यदि तुम सीट पर खड़ी रही तो जब बस किसी तीव्र मोड़ पर घूमेगी, गड्ढे से गुजरेगी, तब गिरने से तुम्हें चोट लग सकती है। दैट्स वाई, और इसीलिए वी वांट यू, हम तुमसे चाहते हैं, टू सिट डाउन, तुम नीचे बैठ जाओ, चाइल्ड, बच्ची। कह रहे हैं कि इसलिए हम चाहते हैं कि बच्ची तुम नीचे बैठ जाओ। आई एम नॉट चाइल्ड, मैं बच्ची नहीं हूँ। आई टेल यू, मैंने तुम्हें बताया था, मैंने आपको बताया था कि मैं एक बच्ची नहीं हूँ। शी सेड इरिटेबली, उसने जो है चिढ़कर कहा, I am 8 years old, मैं 8 वर्ष की हूँ। ऑफ कोर्स, ऑफ कोर्स, बिल्कुल बिल्कुल। हाउ स्टूपिड ऑफ मी, मैं भी कितना मूर्ख हूँ। 8 ईयर्स माई, 8 वर्ष मेरे। द बस स्टॉप्ड, कह रहे हैं कि बस रुकी। Some new passengers got in, कह रहे हैं कि कुछ नए यात्री बस में चढ़ गए। And the conductor got busy for a time, और कुछ समय के लिए कंडक्टर व्यस्त हो गया। Afraid of losing her seat, अपनी सीट खोने के डर से। बल्ली फाइनली सेट डाउन, करें कि आखिरकार बल्ली सीट पर बैठ गई। अब चलते हैं इसकी वर्ड मीनिंग की ओर। तो चलिए वर्ड मीनिंग देख लीजिए। शार्प टर्न का मतलब होता है घुमावदार मोड़, मैंने आपको बताया था। बम्प का मतलब होता है उभार या ऊंचा उठा हुआ भाग। और इरिटेबली का मतलब होता है गुस्सा दिलाना या चिढ़ाना, मैंने आपको बताया था, चिढ़कर उसने कहा था। अब चलते हैं पैराग्राफ नंबर 13 की ओर। तो चलिए नंबर 13 देख लीजिए।
एन एल्डरली वुमेन केम, कह रहे हैं एक बुजुर्ग महिला आकर, एंड सेट बिसाइड हर, कह रहे हैं उसके पास बैठ गई। आर यू एलोन डियर, क्या तुम बिल्कुल अकेली हो बेटी? सी आस्क्ड वल्ली, कह रहे हैं कि उसने वल्ली से पूछा। As the bus started again, कह रहे हैं कि जैसे ही बस पुनः चलने लगी उसने वल्ली से पूछा क्या तुम बिल्कुल अकेली हो बेटी? Valli found the woman absolutely repulsive, Valli को महिला बिल्कुल पसंद नहीं आई। Such big holes she had in her ear lobes, उसके कानों में बहुत बड़े बड़े छेद थे। And such ugly earrings in them, और उनमें बहुत भद्दे कान के झुमके थे। ईयर रिंग्स का मतलब झुमके होता है। And she could smell the betel nut the woman was chewing and see the betel juice that was threatening to spill over her lips at any moment. और वह उस सुपारी की खुशबू सूंघ सकती थी जो महिला चबा रही थी, और सुपारी का रस भी देख सकती थी जो कि उसके होंठों से किसी भी पल बाहर गिर सकती थी। ऊग, ऊग का मतलब होता है ओ। Who could be sociable with such person, कह रहे हैं कि ऐसे व्यक्ति के साथ कौन मिलनसार हो सकता है। कह रहे हैं कि ओ, ऐसे व्यक्ति के साथ कौन मिलनसार हो सकता था। अब चलते हैं इसकी वर्ड मीनिंग की ओर। तो चलिए वर्ड मीनिंग देख लीजिए। एब्सोल्यूटली का मतलब होता है पूरी तरह से, मैंने आपको बताया था। रिपल्सिव का मतलब होता है अप्रिय, घृणा करना। च्यूइंग का मतलब चबाना, वही सुपारी चबाना, पान चबाना। बीटल नट मतलब वही सुपारी। और थ्रेटनिंग का मतलब बाहर निकलने वाला। स्पिल ओवर का मतलब होता है फैलना। और सोशिएबल का मतलब होता है मित्रता तथा मिलनसार। नंबर 14 देख लीजिए। Yes I am travelling alone, हाँ मैं अकेली यात्रा कर रही हूँ। सी आंसर्ड क्यूटली, कह रहे हैं कि उसने रूखेपन से जवाब दिया। क्यूटली का मतलब रूखापन। And I have got a ticket too, और मेरे पास एक टिकट भी है। Yes she is on her way to town, हाँ ये कस्बे में जा रही है। सेड द कंडक्टर, कंडक्टर ने कहा। विद ए थर्टी पैसे टिकट, कह रहे हैं कि तीस पैसे के टिकट के साथ। Oh why don't you mind your own business, अरे तुम अपने काम में ध्यान क्यों नहीं रखते। सेड वल्ली, वल्ली ने कहा। But she laughed all the same and the conductor laughed too, कह रहे हैं लेकिन वह उसी समय हंसने लगी और कंडक्टर भी हंस पड़ा। But the old woman went on with her drivel, लेकिन वह बूढ़ी महिला अपने मूर्खता वाले प्रश्न पूछती रही।
Is it proper for such a young person to travel alone? कह रहे हैं क्या एक छोटे बच्चे के लिए अकेले यात्रा करना उचित है? Do you know exactly where are you going in town? क्या तुम ठीक से जानती हो कि तुम कस्बे में कहाँ जा रही हो? What is the street? कह रहे हैं कि गली कौन सी है। What is the house number? और कह रहे हैं कि घर का नंबर क्या है। You didn't bother about me, कह रहे हैं आपको मेरे लिए परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। I can take care of myself, मैं स्वयं का ध्यान रख सकती हूँ। बल्ली सेड, बल्ली ने कहा। Turning her face towards the window and staring out, Balli ने अपना चेहरा खिड़की की ओर घुमाते हुए कहा और बाहर देखने लगी। अब चलते हैं इसकी वर्ड मीनिंग की ओर। तो चलिए वर्ड मीनिंग देख लीजिए। कर्टली, कर्टली का मतलब होता है नाराज़गी दिखाते हुए या रूखेपन से, रूखेपन से मैंने आपको बताया था। माइंड योर ओन बिजनेस का मतलब होता है अपने काम में ध्यान दो। ड्राइवल का मतलब होता है बेकार की बकवास और एग्जैक्टली का मतलब होता है बिल्कुल सही। बॉदर का मतलब होता है परेशान होना। अब चलते हैं पैराग्राफ नंबर 15 की ओर। तो चलिए पैराग्राफ नंबर 15 देख लीजिए। हर फर्स्ट जर्नी, कह रहे हैं उसकी प्रथम यात्रा। What careful painstaking elaborate plans she had had to make for it, कह रहे हैं कि उसकी प्रथम यात्रा इसके लिए उसे कितने ध्यानपूर्वक परिश्रम से विस्तार से योजना बनानी पड़ी थी। She had thriftily saved whatever stray coins came her way, उसे जितने भी सिक्के मिले उन्हें उसने बहुत मितव्ययता से बचाया था। Resisting every temptation to buy peppermints, toys, balloons and the like, and finally she had saved a total of 60 paise. Peppermint, खिलौने, गुब्बारे और ऐसी अन्य वस्तुओं को खरीदने की प्रत्येक इच्छा को नकारा, शांत किया था और आखिरकार उसने कुल 60 पैसे बचा लिए थे। How difficult it had been, ये बहुत कठिन था। Particularly that day at the village fair, खासकर जिस दिन गांव में मेला लगा था। फेयर का मतलब मेला लगा होना। But she had resolutely stifled a strong desire to ride the merry go round even though she had the money. लेकिन उसने धनराशि होने के बावजूद चक्करदार झूले पर सवारी करने की अपनी प्रबल इच्छा को दृढ़ निश्चय से नियंत्रित किया था। अब चलते हैं इसकी वर्ड मीनिंग की ओर। तो चलिए वर्ड मीनिंग देख लीजिए। पेन स्टेकिंग का मतलब होता है बहुत मेहनत से किया गया।
और एलाबोरेट का मतलब सावधानी से किया गया, थ्रिफ्टली मतलब मितव्ययता से, और रेसिस्टिंग का मतलब होता है रोकना, टेम्पटेशन का मतलब तीव्र इच्छा, पार्टिकुलरली का मतलब होता है विशिष्ट, रेजोलेटली स्टिपल्ड का मतलब होता है दृढ़ निश्चय से नियंत्रण, और मेरी गो राउंड का मतलब होता है चक्करदार झूला। अब चलते हैं पैराग्राफ नंबर 16 की ओर। तो चलिए पैराग्राफ नंबर 16 देख लीजिए। After she had enough money saved, कह रहे हैं कि पर्याप्त धनराशि बचाने के बाद, सेव्ड का मतलब होता है जोड़ना या बचाना। हर नेक्स्ट प्रॉब्लम, कह रहे हैं कि उसकी अगली समस्या वाज, कह रहे हैं कि थी, how to slip out, कि कैसे बाहर निकला जाए, ऑफ the house, कह रहे हैं कि घर से, विदाउट हर मदर्स नॉलेज, कह रहे हैं कि बिना माँ की जानकारी के। कह रहे हैं कि उसकी अगली समस्या थी कि बिना माँ की जानकारी के घर से कैसे बाहर निकला जाए। But she managed his without too much difficulty, लेकिन इस समस्या का समाधान उसने बिना किसी परेशानी के कर लिया। Every day after lunch her mother would nap from about 1 to 4 और सो। कह रहे हैं कि प्रतिदिन दोपहर के भोजन के बाद उसकी माँ लगभग 1 से 4 बजे तक क्या करती थी, सोती थी, नैप लेती थी। Balli always used these hours for her excursions as she stood looking from the doorway of her house और sometimes even ventured out into the village. Balli हमेशा इस समस्या का उपयोग अपने भ्रमण, घर के दरवाजे पर खड़े रहकर बाहर देखने या कभी-कभी बहादुरी से गांव में सैर करने में किया करती थी। टुडे कह रहे हैं कि आज, कह रहे हैं कि टुडे कह रहे हैं आज, these same hours could be used for her first excursion outside the village. कह रहे हैं कि आज इसी समय अर्थात घंटों का प्रयोग वह गांव के बाहर की अपनी पहली यात्रा के लिए कर सकती थी। अब चलते हैं इसकी वर्ड मीनिंग की ओर। तो चलिए वर्ड मीनिंग देख लीजिए। स्लिप आउट का मतलब होता है छिपकर निकल जाना, नॉलेज का मतलब होता है जानकारी, और नेप का मतलब होता है दिन की छोटी सी नींद, मैंने आपको बताया था सोना। एक्सकर्सन का मतलब मैंने आपको बताया था आनंद पाने के लिए छोटी सी यात्रा, और वेंचर्ड आउट का मतलब बताया था साहस और ध्यानपूर्वक जाना। अब चलते हैं पैराग्राफ नंबर 17 की ओर। तो चलिए पैराग्राफ नंबर 17 देख लीजिए। कह रहे हैं कि the bus, कह रहे हैं कि बस रोल्ड ऑन, कह रहे हैं कि गुजरी, नाव, कह रहे हैं कि अब, कटिंग अक्रॉस, कह रहे हैं कि मध्य से, a bare landscape, a bare landscape का मतलब होता है बंजर परिदृश्य से। कह रहे हैं कि बस अब एक बंजर परिदृश्य के मध्य से गुजरी। नाव कह रहे हैं कि अब रसिंग कह रहे हैं कि तेज़ी से दौड़ रही थी, थ्रो कह रहे हैं कि से होकर ए टिनी हेमलेट, टिनी हेमलेट का मतलब होता है एक छोटा सा गांव। कह रहे हैं कि अब बस जो है एक छोटे से गांव से होकर तेज़ी से दौड़ रही थी, और कहाँ से होकर तेज़ी से दौड़ रही थी देखिए, और past an odd wayside shop, कह रहे हैं एक सड़क के किनारे की अजीब सी दुकान को पार करती हुई कह रहे हैं कि तेज़ी से दौड़ रही थी। कह रहे हैं समटाइम्स, कह रहे हैं कि कभी कभी द बस, कह रहे हैं कि बस सीम्ड ऑन, कह रहे हैं कि प्रतीत होती थी the point of gobbling, the point of gobbling का मतलब होता है जैसे ऊपर चढ़ जाएगी अनदर व्हीकल, कह रहे हैं कि दूसरे वाहन के, that was coming towards them, जो उसके सामने से आ रहे थे, और ए पेडेस्टेरियन, पेडेस्टेरियन का मतलब होता है पैदल यात्री या पैदल यात्रियों के ऊपर क्रॉसिंग द रोड, कह रहे हैं कि जो सड़क को पार कर रहे थे। कह रहे हैं कभी-कभी ऐसा लगता था जैसे बस सामने की ओर से आ रहे वाहनों या सड़क पार कर रहे पैदल यात्रियों के ऊपर चढ़ जाएगी। बट लो, लेकिन समहाउ, किसी प्रकार से, इट पास्ड ऑन स्मूथली, कह रहे हैं कि ये सावधानी से गुजर जाती थी, leaving all obstacle safely behind, कह रहे हैं कि वह सभी बाधाओं को सुरक्षित पीछे छोड़कर, कह रहे हैं लेकिन किसी तरह से वह सभी बाधाओं को सुरक्षित पीछे छोड़कर वह सावधानी से गुजर जाती थी। Trees came running towards them, कह रहे हैं कि पेड़ उसकी ओर दौड़ते हुए प्रतीत होते थे, बट देन स्टॉप्ड, परंतु वे तभी रुक जाते थे, as the bus reach them, जब बस उनके पास पहुंचती थी। एंड सिंपली स्टूड देयर, और कह रहे हैं कि सीधे जो है वहाँ पर खड़े रहते थे, हेल्पलेस, कह रहे हैं कि निसहाय, कह रहे हैं कि असहाय खड़े रह जाते थे। फॉर ए मोमेंट, कह रहे हैं कि कुछ पलों के लिए, by the side of the road, कह रहे हैं कि सड़क के किनारे, before rushing away in the other direction, कह रहे हैं कि दूसरी दिशा में दौड़ने से पहले। तो देखिए यहाँ से लेकर यहाँ तक का पूरा अर्थ देख लीजिए कि राइटर आपसे क्या कहना चाहता है। तो देखिए पेड़ उसकी ओर दौड़ते प्रतीत होते थे, लेकिन जैसे ही बस उन तक पहुंचती थी वे रुक जाते थे और दूसरी दिशा में दौड़ने से पहले कुछ पलों के लिए सड़क के किनारे पर असहाय खड़े रह जाते थे। अब चलते हैं इसकी वर्ड मीनिंग की ओर। तो चलिए वर्ड मीनिंग देख लीजिए। बेयर लैंडस्केप का मतलब होता है बंजर परिदृश्य, मैंने आपको बताया था। रसिंग वही तेज चलना, तेजी से दौड़ना। हेमलेट का मतलब एक छोटा गांव, मैंने आपको बताया था। गोबलिंग अप का मतलब होता है निगलना या ऊपर चढ़ जाना, मैंने आपको बताया था। पेडेस्ट्रियन मतलब पैदल यात्री, और ऑब्स्टेकल का मतलब होता है बाधाएं। ठीक है, अब चलते हैं पैराग्राफ नंबर 18 की ओर। तो चलिए नंबर 18 देख लीजिए। Suddenly Balli clapped her hands with glee, कह रहे हैं कि अचानक बल्ली खुशी से तालियां बजाने लगी। गिली का मतलब होता है खुशी से। A young cow tail high in the air, कह रहे हैं एक छोटी गाय अपनी पूंछ हवा में ऊंची करके।
Was running very fast, तेज गति से दौड़ रही थी। Right in the middle of the road, सड़क के बीचों बीच। Right in front of the bus, कह रहे हैं बस के बिल्कुल सामने। कह रहे हैं एक छोटी गाय अपनी पूंछ हवा में ऊंची करके सड़क के बीचों बीच बस के बिल्कुल सामने तेज गति से दौड़ रही थी। The bus slowed to a crawl, bus की रफ्तार धीमी हो गई। And the driver sounded his horn loudly again and again, और ड्राइवर बार बार बस का हॉर्न जोर जोर से बजाने लगा। But the more he honked, लेकिन वह जितना ज़्यादा हॉर्न बजाता था, the more frightened the animal, वह जानवर उतना ज़्यादा डर जाता था। Became and the faster it galloped, कह रहे हैं कि और ज़ोर से कूदता था। Always right in front of the bus, कह रहे हैं कि हमेशा बिल्कुल बस के सामने। तो देखिए यहाँ से लेकर यहाँ तक राइटर आपसे क्या कहना चाह रहा है, तो देख लीजिए। लेकिन वह जितना ज़्यादा हॉर्न बजाता था वह जानवर उतना ज़्यादा डर जाता था और हमेशा बिल्कुल बस के सामने ज़ोर से कूदता था। अब चलते हैं इसकी वर्ड मीनिंग की ओर। तो चलिए वर्ड मीनिंग देख लीजिए। ग्ली का मतलब मैंने आपको बताया था आनंद से या खुशी से। क्रॉल का मतलब होता है धीरे धीरे चलना, और हॉक्ड का मतलब होता है हॉर्न बजाना, मैंने आपको बताया था। फ्राइटेंड का मतलब होता है डरा हुआ, और गैलप्ड का मतलब होता है तेज़ दौड़ना या कूदना। अब चलते हैं पैराग्राफ नंबर 19 की ओर। तो चलिए पैराग्राफ नंबर 19 देख लीजिए। Somehow this was very funny to Valli, कह रहे हैं कि किसी तरह से वल्ली के लिए ये बहुत हास्यप्रद था। She laughed and laughed until there were tear in her eyes, कह रहे हैं कि वह हंसी और तब तक हंसती रही जब तक कि उसकी आंखों में आंसू नहीं आ गए। टीयर्स का मतलब आंसू होता है। हे लेडी, अरे बहन, have not you laughed enough, क्या आप काफ़ी नहीं हंसली? कॉल्ड द कंडक्टर, कंडक्टर ने कहा। Better save some for tomorrow, कुछ कल के लिए भी बचा लो। एट लास्ट करके अंत में the cow moved off the road, कह रहे हैं कि अंत में गाय सड़क पर से हट गई। And soon the bus came to a rail road crossing, और शीघ्र ही बस एक रेल के फाटक के पास आ गई। A speck of a train could be seen in the direction, कह रहे हैं कि दूर से रेलगाड़ी का बहुत छोटा चिन्ह देखा जा सकता था। Growing bigger and bigger as it drew near, कह रहे हैं कि जो जैसे जैसे समीप आ रहा था बड़ा होता जा रहा था।
Then it rushed past the crossing gate with a tremendous roar and rattle. फिर वह बहुत तेज गड़गड़ाहट और खड़खड़ की आवाज़ के साथ शेकिंग द बस, कह रहे हैं कि बस को हिलाते हुए रेल के फाटक को पार कर गई। पास्ट द क्रॉसिंग गेट, कह रहे हैं कि रेल के फाटक को पार कर गई। Then the bus went on and passed the train station, कह रहे हैं कि फिर बस आगे बढ़ी और ट्रेन के स्टेशन को पार कर गई। From there it traversed a busy well laid out shopping street and turning entered a wider thoroughfare. वहाँ से वह एक व्यस्त सुशोभित खरीदारी वाली गली में मुड़ गई और वहाँ से मुड़कर एक चौड़ी व्यस्त सड़क पर चली गई। Such big bright looking shops, कह रहे हैं कि बहुत ही बड़ी चमकदार दुकानें थीं। What glittering displays of clothes, कह रहे हैं कि कपड़ों का प्रदर्शन। एंड अदर मर्चेंडाइज, और अन्य व्यापारिक सामान। सच बिग क्राउड्स, कह रहे हैं कि बहुत ही चमकीला था। और बिग क्राउड्स, कह रहे हैं कि बहुत बड़ी भीड़ थी। अब चलते हैं इसकी वर्ड मीनिंग की ओर। तो चलिए वर्ड मीनिंग देख लीजिए। स्पेक का मतलब होता है एक छोटा चिन्ह, मैंने आपको बताया था। रश्ड पास्ट का मतलब होता है तेज गति से चलना। ट्रेमेंडस का मतलब होता है भयानक। रेटल का मतलब गड़गड़ाहट का शोर। और ट्रावर्स्ड का मतलब होता है गुजरना। और थोरोफेयर का मतलब होता है व्यस्त सड़क, मैंने आपको बताया था। ग्लिटरिंग का मतलब होता है चमकीली। और मर्चेंडाइज का मतलब होता है बिकाऊ वस्तुएं या व्यापारिक वस्तुएं। अब चलते हैं पैराग्राफ नंबर ट्वेंटी की ओर। तो चलिए नंबर ट्वेंटी देख लीजिए। Struck dumb with wonder Balli gaped at everything. कह रहे हैं कि आश्चर्य से निशब्द होकर बल्ली ने सभी चीज़ों को ध्यान से देखा। Then the bus stopped and everyone got off except Balli. कह रहे हैं कि फिर बस रुक गई और बल्ली को छोड़कर सभी नीचे उतर गए। Hey lady said the conductor, अरे कंडक्टर ने कहा, are not you ready to get off, क्या आप उतरना नहीं चाहती? This is as far as your thirty paise takes you, आपके तीस पैसे आपको इतनी दूर ही लेकर जा सकते थे। नो, नहीं, बल्ली सेड, कह रहे हैं कि बल्ली ने कहा, I am going back on this same bus, मैं इसी बस से वापस जाऊंगी। She took another thirty paise from her pocket, उसने अपनी जेब से दूसरे तीस पैसे निकाले। And handed the coins to the conductor, और सिक्के कंडक्टर को पकड़ा दिए। Why is something the matter, क्यों, क्या कोई बात हो गई है? No nothing is the matter, no nothing is the matter, नहीं कोई बात नहीं है। I just felt like having a bus ride, मुझे केवल बस की सवारी करने की इच्छा थी। दैट्स ऑल, बस इतना ही। अब चलते हैं इसकी वर्ड मीनिंग की ओर। तो चलिए वर्ड मीनिंग देख लीजिए। स्ट्रक डम का मतलब होता है आश्चर्य से बोलती बंद होना, ठीक है, और गैप्ड का मतलब होता है आश्चर्य से देखना। अब चलते हैं पैराग्राफ नंबर ट्वेंटी वन की ओर। तो चलिए नंबर ट्वेंटी वन देख लीजिए।
Don't you want to have a look at the sight, कह रहे हैं कि क्या तुम इन दृश्यों को, नज़ारों को देखना नहीं चाहती। Now that you are here, कह रहे हैं कि अब जब तुम यहाँ पर हो तो क्या तुम इन नज़ारों को देखना नहीं चाहती। ऑल बाय माई सेल्फ, कह रहे हैं कि सब अपने आप। Oh I would be much too afraid, कह रहे हैं कि अरे मुझे बहुत डर लगेगा। Greatly amused by the girl's way of speaking the conductor said but you were not afraid to come in the bus. लड़की के बोलने के तरीके से बहुत अधिक प्रसन्न होकर कंडक्टर ने कहा, लेकिन बस में आने पर तुम्हें डर नहीं लगा था। Nothing to be afraid of about that, इसमें डरने जैसा कुछ भी नहीं था। सी आंसर्ड, उसने जवाब दिया। Well then why not go to that stall over there and have something to drink. ठीक है, फिर वहाँ पर जो दुकान है उस पर क्यों नहीं जाती और कुछ पीने के लिए क्यों नहीं ले लेती। Nothing to be afraid of about that either, उसमें भी डरने की कोई बात नहीं है। Oh no I couldn't do that, अरे नहीं मैं ऐसा नहीं कर सकती। Well then let me bring you a cold drink, ठीक है तब मैं तुम्हारे लिए शीतल पेय ले आता हूँ। कोल्ड ड्रिंक का मतलब शीतल पेय। वर्ड मीनिंग की ओर चलते हैं, तो चलिए वर्ड मीनिंग देख लीजिए। साइट्स का मतलब होता है दृश्य, मैंने आपको बताया था। अफ्रेड का मतलब डरना, एम्यूज्ड का मतलब होता है मनोरंजित होना। अब चलते हैं पैराग्राफ नंबर 22 की तरफ, तो चलिए पैराग्राफ नंबर 22 देख लीजिए। No I don't have enough money, नहीं मेरे पास पर्याप्त धनराशि नहीं है। Just give me my ticket that's all, मुझे केवल मेरा टिकट दे दो बस। It will be my treat and not cost you anything, कह रहे हैं ये मेरी तरफ से होगी और तुम्हें इसकी कोई कीमत नहीं चुकानी पड़ेगी। No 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 she said firmly, नहीं नहीं उसने दृढ़ता से कहा, फर्मली मतलब दृढ़ता से। प्लीज़ नो, कृपया नहीं। The conductor shrugged and they waited until it was time for the bus to begin the return journey. कह रहे हैं कि कंडक्टर ने अपने कंधों को झटक दिया और वे तब तक प्रतीक्षा करते रहे जब तक कि बस की वापसी यात्रा प्रारंभ नहीं हो गई। Again there were not many passengers, पुनः वहाँ पर बहुत अधिक यात्री नहीं थे। अब इसकी वर्ड मीनिंग की ओर चलते हैं, तो चलिए वर्ड मीनिंग देख लीजिए। फॉर्मली का मतलब होता है मजबूती से, श्रग्ड का मतलब होता है कंधे उचकाकर उदासीनता दर्शाना, जर्नी का मतलब वही यात्रा होता है। अब चलते हैं इसके पैराग्राफ नंबर 23 की ओर, तो चलिए पैराग्राफ नंबर 23 देख लीजिए।
Would not your mother be looking for you, क्या तुम्हारी माँ तुम्हें नहीं ढूंढ रही होंगी? The conductor asked when he gave the girl her ticket. कह रहे हैं कि कंडक्टर ने पूछा जब उसने लड़की को टिकट दिया। No, no one will be looking for me, नहीं मुझे कोई नहीं ढूंढ रहा होगा। She said, कह रहे हैं कि उसने जवाब दिया। The bus started, कह रहे हैं कि बस चल पड़ी। And again there were the same wonderful sights, और फिर से वही आश्चर्यजनक दृश्य थे। Balli was not bored in the slightest, कह रहे हैं बल्ली बिल्कुल भी ऊबी नहीं थी। And greeted everything with the same excitement, और उसी तरह सबका अभिवादन करती रही। She would felt the first time, जैसे उसने पहली बार अनुभव किया था। But suddenly she saw a young cow lying dead by the road side, लेकिन अचानक उसने सड़क के किनारे छोटी सी मरी हुई गाय को पड़े हुए देखा। Just where it had been struck by some fast moving vehicle, बिल्कुल वहीं पर जहां किसी तेज गति की गाड़ी ने उसे टक्कर मार दी थी। अब चलते हैं इसकी वर्ड मीनिंग की ओर। तो चलिए वर्ड मीनिंग देख लीजिए। स्लाइटेस्ट का मतलब होता है थोड़ा सा, ठीक है। ग्रीटेड का मतलब स्वागत करना, और एक्साइटमेंट का मतलब होता है उत्साह, और स्ट्रक का मतलब टक्कर मारना, ठीक है। मैंने आपको बताया था कि टक्कर मार दी थी छोटी गाय के लिए, ठीक है। अब चलते हैं पैराग्राफ नंबर 24 की तरफ। तो चलिए पैराग्राफ नंबर 24 देख लीजिए। Is not that the same cow that ran in front of the bus on our trip to town, क्या ये वही गाय है जो कस्बे की यात्रा के समय बस के सामने भागी थी? She asked the conductor, उसने कंडक्टर से पूछा। The conductor nodded, कह रहे हैं कि कंडक्टर ने सिर हिलाया। And she was overcome with sadness, और वह दुख से भर गई। What had been a lovable beautiful creatures just a little while ago had now suddenly lost its charm and its life and looked so horrible, so frightening as it lay there, legs spread eagled, a fixed stare in its lifeless eyes, blood all over. तो विद्यार्थियों यहाँ से लेकर यहाँ तक का अर्थ देख लीजिए, आखिर राइटर आपसे क्या कहना चाहता है। तो देखिए, कुछ समय पहले तक ये कितना प्यारा और सुंदर जीव था, अचानक अपना सौंदर्य और जीवन खो चुका था और कितना भयानक, कितना डरावना दिखाई दे रहा था। जब वह वहाँ पड़ा था, उसकी टांगें फैली हुई थीं, उसकी जीवन विहीन नेत्रों में उसकी ठहरी हुई नज़रें थीं और चारों तरफ ब्लड था, अर्थात खून था। The bus moved on, कह रहे हैं कि बस चल पड़ी। The memory of the dead cow haunted her, कह रहे हैं कि मरी हुई गाय की यादें अर्थात बल्ली को डरा रही थी। डैम्पनिंग हर एंथुसियाज्म, कह रहे हैं कि उसके जोश को ठंडा कर रही थी। She no longer wanted to look out the window, वह अब और खिड़की से बाहर देखना नहीं चाहती थी। अब चलते हैं इसकी वर्ड मीनिंग की ओर। तो चलिए वर्ड मीनिंग देख लीजिए। लोवेबल का मतलब होता है प्यारा, क्रीचर का मतलब जीव होता है, चार्म का मतलब सुंदरता या आकर्षण मैंने आपको बताया था, हॉरिबल का मतलब होता है बहुत बुरा या भयानक, और स्प्रेड ग्लेड का मतलब होता है टांगे फैलाना, और हॉन्टेड का मतलब होता है डरावना, डम्पेनिंग का मतलब होता है कम करना, और एंथुसियाज्म का मतलब होता है उत्साह या जोश। अब चलते हैं पैराग्राफ नंबर 25 की ओर। तो चलिए नंबर 25 देख लीजिए। सी सेट दस, कह रहे हैं कि इसलिए वह ग्लूड टू हर सीट, कह रहे हैं कि अपनी कुर्सी से चिपक कर तब तक बैठी रही until the bus reached her village, कह रहे हैं कि जब तक कि बस उसके गांव के पास पहुंच गई एट 3:40, कह रहे हैं कि तीन बजकर चालीस मिनट पर। इसलिए वह अपनी कुर्सी से चिपक कर तब तक बैठी रही जब तक कि बस तीन बजकर चालीस मिनट पर बस उसके गांव पहुंच गई। She stood up and stretched herself, वह खड़ी हुई और अंगड़ाई ली। Then she turn to the conductor and said, फिर वह कंडक्टर की ओर मुड़ी और बोली, well sir I hope to see you again, ठीक है श्रीमान, आपसे फिर मिलने की आशा करती हूँ। Okay madam, he answered her smiling, ठीक है मैडम, उसने उसे मुस्कुराते हुए जवाब दिया। Whenever you feel like a bus ride, जब भी आपको बस की सवारी करने का मन करे, come and join us and don't forget to bring your fare, कह रहे हैं कि हमारे साथ चलना और अपना किराया लाना मत भूलना। She laughed and jumped down from the bus, कह रहे हैं कि वह हंसी और बस से नीचे कूद गई। Then away she went running straight for home, फिर वह सीधे अपने घर की ओर भाग गई। When she entered her house, जब उसने अपने घर में प्रवेश किया, she found her mother awaked, तो उसने देखा कि उसकी माँ जाग रही थी। And talking to one of Valli's aunt, और वल्ली की एक चाची से बात कर रही थी। The one from South Street, कह रहे हैं कि दक्षिण की गली में रहने वाली अपनी चाची से बात कर रही थी। कह रहे हैं कि दक्षिण की गली में रहने वाली उसकी चाची से बात कर रही थी। This aunt was a real chatterbox, वह चाची बहुत बातूनी थी, चैटरबॉक्स थी। Never closing her mouth once she started talking, एक बार खोलने के लिए अपना मुंह खोलती तो बंद ही नहीं करती थी। And where have you been, और तुम कहाँ थी।
सेड हर आंट, चाची ने उससे पूछा, when Valli came in, कह रहे हैं कि जब बल्ली अंदर आई, कह रहे हैं कि तुम कहाँ थी जब बल्ली अंदर आई, तो चाची ने उससे पूछा। शी स्पोक वेरी कैजुअली, उसने बहुत ही आम अंदाज में ऐसे ही पूछा। Not expecting a reply so Balli just smiled, जवाब की कोई प्रतीक्षा के बिना इसलिए बल्ली केवल मुस्कुराई। And her mother and aunt went on with their conversation, और उसकी माँ और चाची अपने बातें करने लगी। अब चलते हैं इसकी वर्ड मीनिंग की ओर, तो चलिए वर्ड मीनिंग देख लीजिए। ग्लूड का मतलब होता है चिपक जाना, मैंने आपको बताया था। स्ट्रेच्ड हर सेल्फ का मतलब होता है स्वयं को तान कर अंगड़ाई लेकर आराम करना। चैटर बॉक्स का मतलब बातूनी होता है, और कैजुअली का मतलब औपचारिकता से, और एक्सपेक्टिंग का मतलब होता है प्रतीक्षा करना, और कन्वर्सेशन का मतलब क्या होता है, बातचीत होता है। अब चलते हैं इसके अंतिम और लास्ट पैराग्राफ की ओर, तो चलिए अब नंबर 26 देख लीजिए। यस you are right, हाँ तुम सही हो, हर मदर सेड, कह रहे हैं उसकी माँ ने कहा। So many things in our midst and in the world outside, कह रहे हैं कि बहुत सारी चीज़ें हमारे बीच में और बाहरी संसार में हैं। How can we possibly know about everything, हम सब चीज़ों के बारे में कैसे जान सकते हैं। And even when we do know about something, और जब हम कुछ भी नहीं जानते हैं, we often can't understand it completely, अधिकतर हम इसे पूर्णतः नहीं समझ पाते हैं। Can we, क्या समझ सकते हैं? ओ यस ब्रीथ्ड बल्ली, अरे हाँ, बल्ली ने सांस भरते हुए कहा। What asked her mother, उसकी माँ ने पूछा। व्हाट्स that you से, तुमने अभी क्या कहा? ओह said Valli, I was just agreeing with what you said about things happening without our knowledge, मैं तो आपके साथ सहमत हूँ जो आपने अपनी जानकारी के बिना होने वाली चीज़ों के बारे में कहा। Just a chit of girl, अभी वह एक अपरिपक्व लड़की है। She is said her aunt, उसकी चाची ने कहा। And yet look how she pokes her nose into our conversation just as though she were a grown lady, और देखो ये कैसे हमारी बातों में हस्तक्षेप करती है जैसे कि ये एक बड़ी महिला हो। बल्ली स्माइल टू हरसेल्फ, कहें कि बल्ली अपने आप मुस्कुराई। She didn't want them to understand her smile, वह नहीं चाहती थी कि वे उसकी मुस्कान को समझें। But then there was not much chance of that was there, लेकिन तब वहाँ ऐसा होने की अधिक उम्मीद भी नहीं थी, क्या थी? वर्ड मीनिंग की ओर चलते हैं, तो चलिए वर्ड मीनिंग देख लीजिए। मिडस्ट का मतलब होता है बीच में, मैंने आपको बताया था। ब्रीथ का मतलब होता है बोलना। चिट ऑफ ए गर्ल मतलब अपरिपक्व लड़की। पोक्स हर नोज का मतलब होता है बिना मतलब हस्तक्षेप करना।
तो विद्यार्थियों, ये था आपका नाइन्थ चैप्टर जिसका नाम है Madam Rides The Bus. विद्यार्थियों, ये चैप्टर काफ़ी बड़ा था, इसमें 26 पैराग्राफ थे और इस वीडियो को बनाने के लिए मैंने काफ़ी समय दिया है और आपके लिए भरपूर मात्रा में जो है समझाने का प्रयास किया है। ये लेसन जो है यूपी बोर्ड के छात्रों को पढ़ना पड़ेगा क्योंकि 30% काट के जो है सिलेबस में ये रखा गया है। तो विद्यार्थियों, मैंने जो है हर मीन्स का अर्थ बताने का आपके लिए प्रयास किया है और लाइन बाय लाइन अर्थ भी जो है आपके लिए बताया है। तो विद्यार्थियों, वीडियो आपके लिए कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने जितने भी कक्षा 10 के छात्र हैं, जितने भी आपके दोस्त हैं, उनमें इस वीडियो को शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा क्योंकि वो भी जो है साथ के साथ आपके पढ़ाई करते हुए चलें। तो विद्यार्थियों, कल फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों।